बीजेपी के बुल्डोजर के सामने चटांग की तरह खड़े हुए केजरिवाल का एक भी जुगी नहीं तूटने देंगे उनके विधायक हैं, पारिसद हैं, वो बीजेपी के इस सपने को पूरा नहीं होने देंगे उन्होंने कहा हम चटान की तरह खड़े होकर लड़ेंगे, हम लोगों का साथ देंगे आइए सुनते हैं कि सुमनात भारती ने और क्या कुछ कहा है M.C.D. चुनाव के परिनाम के तुरंत बाद पूरा बीजेपी का महकमा LG ओफिस के माद्यम से, TDA की ताकत का दुरूपयूग करते हुए ऐसे तमाम नुपिसिज निकालता है, जिसके कारण कई हजार लोग भी स्थापित होने का खतरा उनको मढ़ाने लगता है महरोली में यह जो बारह दिसंबर 2022 का नोटिस है इस पे लिखा गया है कि तस दिन के अंदर अपने आपको और पकाराख खसरा नंबर इसमें बेंसेंट है फिर सारे खसरा नंबर है दस दिन के भीतर अपने आपको कहीं और ले जाओ नहीं तो हम अपने बुल्डोजर लेकर पहुच जाएं सर्दिकार दिन है तनिक चुन्ता नहीं है कि गरीब पर क्या बितेगी अगर इस प्रकारी कारवाई दोते हैं सुकर है कि अर्विंद केजरिवाल दिल्ली में है अर्विंद केजरिवाल के सकार दिल्ली में है अर्विंद केजरिवाल के बढ़ायक दिल्ली में है अर्विंद केजरिवाल के पासर दिल्ली में है कारकरता दिल्ली में है सुकर है कि हम खड़े हैं चट्टान की तरह भाजपा क्या कि एल जी क्या कोई भी यह सपना भी ना देख लें कि वो बुल्लुजर से गरीगों की जुगियों को गिरा दें इन इतने बड़े खशने में जुकि में में अथारिटी हो डीडिया का जब मैंने जाके बात की तो प्लारिटे तक नहीं है कि बहुत क्या है क्या है क्या खसरा क्या नहीं कुछ नहीं क्लारिटी जी रो मिंदी प्लानिंग पहले थी 15 जनवरी को हम बुल्डो जो लेकि आएंगे हम वहां गए अ को हाँ पहुचे और विहां मालुम पुणा की यह जो मैं आपको मैपर दिछाता हूं वहां कि थैज न है अब यह यह द्यूदि आप देख रहे हैं यह लइक य लदयान इनका रेफृरेंस लाइन ले में यह लाइन पहले यहाँ पर तो गैर आवाधी इलाके में था इस इलाइन आवाधी लाके में ले आए और उसका कोई भी साइन्टिफिक बेसिस नहीं इसमें गोशिय कोलोनिके live live प्रभावित हैे और आपको याद दिलाना चाहता हूं आप मात्याूरी दिल्ली को वयाद दर आना चाहता हूं कि पहले भी कि जब 2017 में इस प्रकार की बात उची थी तक भी हम लोग वहां पहुच करके बचाव किया था और भाजपा सवाल पूचे थे और सवाल पूचने के कारण वो सारे वहां से भागे थे आज फिर अब गोशिया को लेनी तो है इसाथ में लेकिन उनके साथ में बड़ा हिस्सा महरोली का जिसमें मिदल क्लास भी हैं और हर प्रकार के वर्क के साथ ही वहां पे हैं सब को तो कुल मलाके 40 से 50 हजार लों का डिस किस प्रकार से अक हतासा का अपने निरासा का सरूत दे रहे हो लेकिन कांप कोल्कर सुलो है कि अरंविंद केजरिवाल चैठान के तरह खड़े हैं हैं वाही चत्तान के तरह खड़े हैं आपको ऐसी गैर कानूनी गैर संब्धानिक कार नहीं करने देंगे और तमाम इसमें इस नोटिस में अगर देखेंगे तो इसमें तमाम लिखा हुआ कि फलाना खसरा का के ऊपर स्टी ओर्डर है ये लेकिन किसी चीज का चिंता नहीं कर रही ना जो डूसिब में प्रोटेक्टेड है जो अर्विंजी ने प्रोटेक्ट कर रखा है डूसिब के जरीए ना उसकी चिंता आए कुछ नहीं है यही है कोट यही है वकील यही है सब कुछ तो जो इनका मरजी आता है निक एक कागज के जरीए 40-50 लोगों डिस्पेस्मेंट सब्सक्राइब करने के पहले सोचते हैं तो इस पत्रकार वार्ता के मात्यम से उन साथियों कहना चाहते हैं कि आप घौड़ाईए गमत जाए गोश्य कॉलनी के साथि हो यह गोश्य को लिए बहुत बड़ा महरुली का हिस्सा इसके चपेट में आ रहा है सब कहना चाहता हो कि आप घौड़ाईए गमत अर्विन केज रिवाल हैं आपके लिए आम आदमी पार्टी के बदायक पार्शर हैं आपके लिए आप घौड़ाईए गमत हम पुर जोर तरीके से डीडिये के सामने केज लड़ रहे हैं और भाजपा को चतावे देना चाहते हैं कि ऐसी हरकत स इस खबर को देखकर आप क्या सोचते और समझते हैं हमें कमेंट करकर जरूर बताएं न्यूजरूम से अमन बढ़ डियार की रिपोर्ट